दिए विचे है आपा incomes एक्सवायर कर देने है राथ नू नू पूरे सेव यो हम आप इया लाण लादेने हो नहीं लाई जाने है लाई जाने है पूरे सेव तैह गटों कर दोंग लादेने है इस तरीक खिर शञित Nur 성 coffee यह सेबनुराती ओस्ते विच्छे जड़ी बुंदा पैंदिया है दुनिया का हर जानवर नंगे पाउ जमीन पर रहता है और वहीं पर सोता है यानि कि अर्थिंग इक डॉक्टर्स नहीं चाहते कंपनियों नहीं चाहते के उनकी ड़ॉयां कम था आप अच्छा आहां संही होश्की है। यं तो हम ठीक नहीं है जब इस सकते क्योंकि आज भी तो राज है तो मेडिकल माफिया करें रहा हिना तोटे कोली कोई होगा हम चाते ही निवार पता हो थोड़ा है ज़िए निए अपने होस्पितल चलाने की कोई जल्दी नहीं है तो यह पूड़ी को बेवकूफ समझे तो यह बाड़ी हमारा साथ देगी अगर इस बॉड़ी को बेवकूफ समझोगे तो डाक्टर का साथ मैं आप ऐसे पूचुरही है मिक्सी आपके गर में बिल्कुल मिक्सी में समान पीस्ते गरम हो जाती हो चलाओ नश को जल जाएिक की थोड़ा सा ना ऊब आप मेरे बाबू हो उसको भी करो न भी करो उसको भी करो है हो ऐसा ही अच्यागी अगर टीवी लगा हुए लाइट अश।क ररही है तो कर लिए ता साधी सेहत की ना कारना करके विगड़ दिया की खाई है की पहनी है की साधी रोज दी रोटीन किया ए चीजना साथ नो त्यान रखना क्यों जुरूरी है साधी नाल अचारिया मुनिश जी मजूद ने असी अज डेरा वसीदे बीच मजूदा खास गलवत करांगे साधी नाल भी गलवत करांगे के उन्हाली के हो जाना दा इलाज हो या अधान बहुत सारी अधार बहुत प्रसकाल आप मज़कि पढ लो अपनी कि आलना काफी मुलाकात हुईया नहीं अपनी के पहलिए जतों देस्थिन और पाँचियांगे बहुत सारी में थे विख रहा वो करेला रखेया नेमे रखेया मैं कर्दसिकल कि साथा जड़ा सादी सेध बगड़ दिया उस्षरुवात साथे कहान तुछ और ढिमारे शट्रा रखना है और साडना था लाइस्ट्स्ट्ल्स अगर आपनो स्विकार करला है कि असी गल्त है यप्रीक को भागे जड़ा बं आपने मात नेम भीजान? आपने कृम में कहसे चिता है हां? सिरह अcoatपने पैरों के निच् marshाटर आ रहा है? जोब के तो सनेम के साइब है? नेम का, या अब है है ङारहा है यह चिता symptom है पैरों से सम्झाए आपको? उसके लगता है खून से उसकुछ तो आपने खाया तो हैं निवेद खून में कैसे पुँच गया नहीं खाया तो आप ये समझना, हम इस उधारन के माद्यum से सारी दुनिया को, फेशेंट के समझाना चाहने है कि हमारे पेरों में रिसेप्टरस हैं, हमारे पेरों में छेड जो की रिसीव करते है energy को, हम दिन बर जूत चपल में गूंते हैं, हमारी बौडी में एनर्जी जाई नीरी, जबकी दुनीया का हर जानवर जमीन पर रहता है और वही पर सूथा है, यानि कि अर्फिंग अगर मैं आपसे सवाल पूछाओं, अभी थोडे साल पहले पहले नहीं पर नहीं मरेतें। तो साफ कर रहे है करिला ते नीम अगर किसी की शूगर बढ़ी है किसी की बड़ा हुआ है किसी का क्रिटना नहाई रहे है अगर आप उसको इमिडेट यह उपाए करा दो तो दो से चार दिन में किसी किसी का दो चार घंटे में आपको बीपी नॉर्मल आना शूरू हो तो मेरे पर ड्रग एंज मैडिक रेमिडी एक्टर लगा देंगे क्योंकि मैंने खिलाया था जी करेला ला इसलिए खिला नहीं रहा ना मैं देख लो आपके सामने खाना अगला अपनी मर्जी से खा ले शूगर दे नहीं चाहते कंपनिया नहीं चाहती कि उनकी दौईयां क कंपणी बईप मियूद हो और दौना रही है वो महींने की 10 क्रोडव बैच रही हैं वह कियो चाहिए मेरी गोली 9 क्रोड़ हो जाए वह तरहा संवर्स कामर तो अब यहां negativity यह सरा कुछ कर रहा है तो हम मेडिकल माफिया की कमर तोड़ने के strengths का साया कि तुस्यान वीदी दास दिती कि शूगर एदा कट्रोल होजे ना इता कार्ची कंट्रोल होगे फिर थोड़े कोली कोरन होगा हम चाहते ही नियुक्त पता हो जल्दी नहीं है मेरे को अपने उस्पिटल चलाने का कोई लालच नहीं है मैं चाहते हुआ दुनिया स्वस्त हो आते हैं अब इन ही पेशन्ट से पूछते हैं आपको कितने दिन हो गए क्या तकलीफ थी और क्या फाइदा हो यहां के पांच महीं ने से दवाई करवा रहा रहा थे बहां अंदौर में क्रेड़नी खराब थी तो क्या बोला आपको डॉक्टर ने बोला कि आपको किड़नी में कभी ठीक नहीं होगे जो टो हमारी जो सिश्टर हैं सर यह की किड़नी खराब थी वह बुदाक्रीक भरक्नी कर रही थे बोला था हम आपको जहर खाने के लिए नहीं बोलेंगे अच्छा आपको जहर पताया गया था जी जी के आयरुवेदा इस टाइप आप लोग ना जहर वालों का इंटरव्यू कर रहे हो आप भी आभी साहब लगा लोग ना यह हम जहर बेचने और आप उनका इंटरव्यू कर आने लगे और फिर से जैसे सूजन आने लगी बॉड़ी में और रहता था यह सब यह सिम्टम आने लगे तो हमने फिर से जांच करवाई तो उसमें बताया कि हम लोगों को यह अभी आपकी दिदी को यहां आए वे पांच दिन हो गए हैं आपको क्या फरक लग रहा है इनक क्वाज बखी हैं सबसे पहले से पहले तो हम यह अरवेदा और अचार जीको ठैंक्स बोलना चाहिए कि हम यह पर के और पर और ऑश जी के मार्क दरसन में हमाना आगे बढ़ रहा है है और जैसे कि अअचार जी बता रहे हैं कि जो एक माफिया है फार्मा???? हूआ हुआ है मे प्राइंगे चार्जी का में दा मैं सुझ जो बहुत सारी पेसेंटर दा मिल दें कैसी होस्पिटल दे तो आया हमारी रोज की खुराक पता क्या है हमें अगर सुबा से लेकर रात तक पचास पेशन्ट होई दुआएं दे जाते हैं यह हमारी खुराक है हम इसी में खुछ हो कि यह ठीक हो रहे हैं वो ठीक हो रहे हैं अभी मैं आपको एक पेशन्ट मिलवाना चाहूंगा इनकी सासुमा को तकलीफ थी आपने बोला ता आपका होस्पिटल जो चलेगा कैसे इनकी सासुमा का करिट्राइं साढ़ें नों पहुंच गया हमारे पास नहीं लेकिया है मतलब यह बता एक रोटी का एक टुकड़ा भी खाते थे तो दस मिनट के बाद वह बहार आ जाता पानी जो पीते तो वह भी नहीं पचता था कौन से शहर से हो आप भागलपूर से और आपकी सासुमा का की है पटना बिहार से पटना बिहार क्या तिकलीफ थी उनको उनको तो बोले ना पहले सबसे पहले तो वह भी खा रही थी पच नहीं रहा था दस मिनट के बाद वह सारा चीज बहार आ जा रहा था पानी तक नहीं पच रहा था क्रेटिन लेवल बढ़ा हुआ था और उसमें यूरिया फासपुराज मतलब सारा हम देरे पास रिपोर्ट है सा यूट्यूब खोला आजारी जी का वीडियो देखाएंगा दो चार दस वीडियो को सर्च करते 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 फिर दिमाग में पूरा कल्कुलेशन बना के चाट बना के उनका सुबह से लेके साम तक जो है और कित दिन लगे आपकी सासुबह ठीक कर लिया आपने अंको बनाके इन्होंने गर पे खुद को ठीक कर लिया अचारी जी फिर क्यों होस्पीटल में जाते हैं अब कि आभी ताजा बात बतार रहे मेरे पापा को गाल ब्लड़र का कैंसर अच्छा ठीक है और डेली 100 ml, 500 ml ड्रेनेज हो रहा है कौलकाता में हम लोग नरायना हॉस्पिट में ते 22 दिन तक तक तक्रिवन रखा डेली पच्पन जार पचास जार का बिल बन रहा था वहां और वह बुखार नहीं होता है कि 12 अगस्त से तक्रिवन 30 सेप्टेंबर तक बुखार उनको रहा एक सो दो डिगरी तीन डिगरी लाश्ट में हम वहां से घर ले आए बस यूट जो किनकी फ़ेल ले लिए यह इनके लगोंकि अप़ना जाए आड़ से प्रें न वहां है प्रेंग नरायन के छलैंगे हम ँड के आगस्त को हरु और रख ने कर दो यह हैं पापबार कहा ने नहीं नहीं तो अब मैं आपके चैनल के माद्वें उसे बता भी देता हूं भारत सरकार ने नई सुविदा शुरू करी है आप कोई भी एल्थ इंशुर्स कराते हुआ तो कंपनी को बोलो हमें आयूश कवर वाला एल्थ इंशुर्स रही है जो करेंगे लिए जलता है सिर्फ तीन से पांच एरफे की आरोगया संजीवनी पॉलिसी है तीन से पांच एरफे में आपको तीन लाग तक का इलाज शिर्फ आई रफे मिल सकता है तो भई अब लोगों को ही समझना पड़ेगा आप जोसे भाई लोग हमारा स्योप करेंगे तो लोगों को तो बहुत सारे हॉस्पिटलों में पेसेंट जाते हैं और लाखों रिपर उनका खरच्च होता है फिर भी किटनी रिकावर नहीं होदी किटनी निकालनी पड़ती है तो ऐसा जब बुमारी चल रही है तो बहुत सारे लोग चारिया जी के पास आते होंगे फोन आपको काला आते होंगे तो कैसा संबब है के लोग सीधा ड्रेक्ट आपके पास ही क्यों नहीं पहुंच रहे क्या लोगों को इस बात की समझनी या यकीन करना मुश्किल है को हम कह नहीं सकते किसी भी चैनल पर जो आपके हैं पर-satat क्वारं पड़ना पड़ता है कि डयंट में हूंगरता हो सकती है कि लो सकते हैं यू सकता है हम ठीक नहीं बोल सकते हैं लंगे तो क्योंकि आज भी तो राज तो मेडिकल माफिया कहा है ना क्योंकि दो साल ये क्या किया इन लोगों ने एक सिंपल सर्दी जुगाम कारभ और बे का बिजनस बना दिया तो यह देश के लोगों को सोचना पड़ेगा कि हम सब को आईरवेद और नेश्रोपेथी पे बरोस्ता कर बन गया अगर इनको कोई सिंपल बतायता कि गरम पानी की बाल्टी लेकर चालिस डिग्री टेंपरेश्य रखके इतने पाउंड दूबो के बैठ जाओ और साथ में गरम गरम पानी गुड़ गुड़ कर भी हो तो दो चार घंटे में बुखार उतर जाता है बैसिकली खाके आए और आपको पॉटिया लग गई तो आप जाते हो सो कोड़ बड़े दोक्टर के पास वो बोलता है गोली खाओ रोक लो क्यों भई या हीरे मोती निकल रहे है रोकना क्यों है गंद निकल रहा है नहीं खाना निकालना है लेकिन अगर आई दोक्टर कर आजाओ के बोलेगा निकलने तो जो हो रहा अच्छा है वो बोलेगा नहीं मुझे को कमजोरी और तो थोड़े रेस्ट कर ले लेकिन कमजोरी हो रही है डॉक्टर से गुलुकोस की बोटर लगवा के आजाएंगे बॉड़ी स्यानी है बॉड़ी को पता है मुझे कब क्या करना है हम ब को यह बताइए कि बच्पन में बच्पन में कभी किसी डाक्टर ने आपको इंजेक्शन लगा है कि आपकी इतनी दुस्मनियां उनके साथ आप तो उनका काम ही पहल करने जा रहे हो कि ऐसा ऐसा इसा इसा इलाज हो रहता था मैं 19 साल तक मैं दुनिया जहान की दवाईयां मेडिकल में गए हो अभी मैं 19 साल का था मेरा वजन 49 किलो था हर तीन-चार मीने में टाइफएड नीमोनिया कभी जॉंडिस होता रहता था मेरी मम्मी ने तो कोई डाक्टर नी छोड़ा था सबसे दवाईयां खिलाई और अखीर मेरे को यह बोला गया कि यह ज्यादा लंब उस ते मैं 36 किलो का था तो उतना दान भी दिया लेकिन उससे भी फरक नी पड़ा अखीर आईरवेद के मेरे मौसा जी आईरवेदी डॉक्टर थे जब मैं उनके पास गया वहां मैं तीन मिन रहा और तब से लेके आज मेरी लाइफ बदली फिर मैंने आईरवेद को यह चाहूंगा यहां यूथ बैठा भी है तो अगर हम इंसेक्स सवाल पुछेंगे तो आपको ज्यादा पता चलेगा जैसे अब इंसेक्स सवाल पुछो कि जब इनको किसी को कुट्टा काटता तो यह क्या करते हैं अगर मैं आप सी पूछता हूं अगर आप कुट्टा काट चाहिए तो आप क्या करोगे लगाएंगे क्यों लगवाओगे वैक्सीन में क्या है पता है यह न हमें बताया है गया कि कुट्ट ने काटा तो जल्दी से डाक्टर पाश जाओ और मेरे को अब कर पाता नहीं पहले तो साथ टीके लगते थे शौदा टीके भी लगते अपक कि जब पहले 14 टीके लगते थे फिर साथ हो गए अब साथ से दो हो गए क्यों हो गए ऐसा कुछ आईडिया है नि वह तो अच्छा काम करते थे आप बहुत को डाक्तर वाला कुछ रहो मैं कि जब कुटा काटने पर इंजेक्शन लगवाते थे तो 14 लगते थे अभी आजकल ए कोई रिसरच खुई है क्या हुआ है क्या हैसिथ हुआ है चवदा की जगह एक हो गया क्यों लिजव है कुछ आईडिया है आपको विया आइडिया है कि चवदा की जग pick you यह क्यों हो गया वो सरसाय मेरे सजेशन से इसलिए होगा कि पहले जैसे कुट्ते ने काटा तो समय तनी टेकनोलोजी नहीं थी तो पता नहीं चला होगा कि उसमें कितना उसका जो रेविस के बायरस हैं तो उस हिसाब से चवुदे लगा देते अब लेकर समझ में आया कि उसक अब हमें बोलते हैं कि एंटी रभीज लोगा अचा गर कील कील लग जाता है तो हमें बोलता है एंटी टिटनस का इंजेक्शन लगवा लो जबकि एंटी कुछ होता ही नहीं है लाइफ में जो कुट्टे के काटने से मेरी बॉडी में आया वही उस वेक्सीन के अंधर भी ह तो हमें दोनों कंडिशन में वैक्सीन नहीं लेनी थी अब एक सवाल पुछा था चौदा की जगा एक क्यों हुए तो उसके लिए गूगल पर सर्च मारो कि वाहे 14 की जगा वेक क्यों लगता है तो कंपनी का दावा है क्योंकि जो वह कंपनी है पूरी दुनिया में वह एक ही है जिसके बास पेटेंट है कुटे के काटने की वैक्सीन बनाने का वो कंपनी बोलती है कि अबादी 800 करोड हो गई मैं इतनी प्रडक्शन नहीं कर पा रही इस चक्क्र में चोदा की जगा एक लगाती हूं आज कल कोई रिसर्च पर साथ कुछ नहीं है आई समझ को कंपनी क अगर मैं किसी और को राइट दूंगा तो बनाएगा वो तो यह इस चक्र में चोदा की जगा अब गूगल चेकर लो लगाना नहीं जाहिए तो कुटे ने काटा आया क्या रैबीज की लग आपको आया क्या टिटनस तो इंजेक्शन में भी तो वही आया तो और क्यू ले चाहिए था जहां पर कुटे ने काटा उस जगह पर लाल मिर्च लगानी चाहिए थी और तीन दिन तक खाना ना खाके हल्दी का पानी आपको गिलोए का पानी और आपको बॉड़ी में हरी सबजियां और जूसिज लेने चाहिए थे और बॉड़ी को प्यूरिफाई करना बढ़ी खुद ही नटी intacti antibody बनाती है बाहर से कहीं anti body नहीं आता आप लोग सोचते हो सापने काटा तो anti venom लगाती है बो तो możli नबद सापने काटा टो anti venom काम करता है क्या बता हो सापने काटा तो आप anti venom लगवाते हो बताओ एंटी वेनम कैसे त्यार होता है बताओ कौन से किताब में बढ़के आयो भई घोड़े को सांप को कटवाया जाता है सुन लो घोड़े को पहले सांप से कटवाते हैं ठीक अब जब घोड़े को सांप ने काट लिया तो उसकी बोड़ी ने क्या बनाया एंटी बोड़ी फिर घोड़े का खून निकाल के वैक्सीन मना जेते हैं उसको बोलते हैं एंटी वेनम अब पहली बाद तुम गोड़े हो तो तुमें क्यों लगारे हो वो बढ़ा दूसरी बात फिर गोड़े तो जिस साप ने काटा अगर आपको वही साप काटे तो तो वह एंटी वहां वेनम काम करेगा भी में भी अदराइस वह गोड़े का बलड है भाई कल को तुमारी बोड़ी में वह साइड इफेक्ट करेगा वह कौन बुगतेगा तो करना कह चाहिए था पहली बात दुनिया मे अगर सों साप है तो जरीले सिर्फ एक या दो हैं साप जरीला नहीं होता साप के डर से इंसान मरता है तो अगर हमारे पुराने टाइम पर जड़ी बूटियों से जाड़ा करके भी लोग साप का जयर उतारते थे अब अगर मैं यह बाते बोलूँगा तो मेरे फिर केस्ट देंगे तो इससे अच्छा आप लोग जो कर रहे हो वही करो जब साप काटे अंटी वेनम लगवाओ अपनी बुद्धी को अपनी बुद्धी को दबाओ और डाक्टरों के गुलाम बनो बस करना क्या चाहिए देखो कुटा काटे और अगर मालो आपको बंदर काटे या ब प्यूरिफाई हो जाए बॉड़ी खुद एंटी बना ले अगर आपको करोना भी आया था तो तीन दिन खाना चोड़ना चाहिए था आपको आइडवत कहता है लंगन परम आउश्दम की उपवास ही परम आउश्दी है यह मैंने नहीं लिखा चरक सहीता में लिखा हुआ ह चरक ने लुक्तारी करोना टाइम को यह बहुत सारी तो डेको म्रीज पहुंचे हुने आगे तो सीम दों की सला दिन इस भी की हुना चाहिए गरे जाओ तिन देन अपना वर्त रखो रबने तो आड़े नाकनी स्मेल चिननी क्यों कि ए इंसान नो खुश्बू नावे खाव लेकिन आपकी करते हैं बुखार मुख और बना दो हमें खाना नहीं होता उस ताइम पर क्योंकि बगवान ने टेस्ट हमारा जान बूच के चीना की इंसान मत खा लेकिन हम क्या कहते हैं पीली दाल ले खिचडी दे अचा किसी को बुखार सड़ता है कमजोर है घर पे लेट लेकिन जब छे बर एक इंसान को पूचोगे तो चार वर हो कहता है हां जी खाना है तो फिर इंसान मरे गई अचारी तो दो बंदी नों गुस्टा थे नहीं खाना चाहिए था साथे ददा होंदा जी कोई बंदा घुस्ते हो परवार पूरा परवार कहना है थोड़ा सा खालो थोड़ा सा खालो खाने से कौन सा घुस्ता मैं आपसे पूछ रहा हूं कि मिक्सी आपके गर में बिल्कुल जब मिक्सी में समान पीस्ते हो गरम हो जाती है तो क्या करते हो बं उसको चला के रखो ना फ्रिज को चला के रखो सड़ने दो ना तो ऐसी हमारी बॉड़ी है सर जब हमारा मूड खराब होता है गुस्से में होते हैं लड़ाई होती है रो रहे होते हैं तो हमारी बॉड़ी में काल्टी सॉल हर्बन बढ़ा होता है डोपामिन एंडॉर्फिन स जब मैं चाहूंगा लिए दिखा दें और ये हमारे कुछ जो साथी यहां पर सदूण पर इनसे मिलते हैं तो तो सर आप ही बताईए एक बार उठके बताओ कहां से अपायो क्या डिकती बताओ अपको निकालना पड़ेगा किसी को बेचना है वह है पता है वह पता है किड्णी को बेचना है तब बोले कि अभी ने निकालो ये देखा कि हलका काम कर रहा है इसे पहले लोटस गामा का ही था पटना का अच्छा तो उसमें जिरो परसेंट करता था था परहेज रखे तो अभी वेट कर लो अभी निकाल रहा है रिकावरी कैसे हुई अब आप यहां किता दिन से आयो बता अच्छा है आप तो लोग बोलते हो आयरवेद अच्छा है यह तो बाई कितने साल से पर्शानता चारी दिन हुए दर्द कम हो गया उल्टा तो आयरवेद फास्त है आपके सामें 15 मिंट के अंदर उन्होंने पैरों के नीचे कर रहा है और मुह में टेस्ट आया तो आयरव अच्छा है यह तो यह हमें ही समयना पड़ेगा चारी अपा आवी तुरसी बहुत सारे थे फूड रख्या पाई भी तो डिनल गलवत करांगा एक तुसी प्रषा भी देओ हांजी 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 यह जो आप हो अभी डेरा वसी में आप खड़े हो यह सौब इसके लाव अमरे सर गुडगाव और गुडगाव परीमियम यह तीनों बीस वीज बैड के आधिली में बीस बीजब आजके दो हैं तो हमारे यह हमस जागार एडवे जागर जाकर ट्रीट्मेंट ले सकते हो चंडिगाड जी रखपुर संगरूर लुद्याना भागलपू बिहार में ठाने मुंबई गोवा दिली में तो यह वो सेंटर्स हैं जहां पर डेकर फैसलिटी है इसके अलावा हमारे सौ से अधिक पूरे भारत में क्लिनिक्स हैं जहां पर हम पेशन्ट को आयरुवेट की मदद से और खाना पिना सिखाके लोगों ठीक रहना सिखाते हैं औ यह से इसके के इने अपहरा रात बाहर रखना है पहलगों रहां रात और हिवाभ रहना हमां प्लीट से ने आप पार भी किस से ओब फिर ड्लूं? यह तरीक कि लाए जाने है लाई जाने है पूरे सेब जो ते गड़ कड़ वीती लूंग लादेने अप्पा इस तरीक के पूरे सेब नु भर देना लॉंग नल उस्तोफ एस सेब लु राती ओस दे विच्छ जडी बुंदा पेंदी है अपनी ओस दे विच्छ रख देना जा जाना जाता है, मुँच गुमाना जाता है, क्योंकि लौंग दासर आगया ना, फिर अगर अगर आपका खावांगे ना, एक खाना 14 जनुरी तक, जदो मकर सकरांती तक, क्योंकि उस तबाद सूरज दीशा बदल जाएगी, सूरज उतराएंड दक्षी आया ना, सिस्टम सुन आटराग पहा जाए, लकवज आटाएक हो जाए, ब्रेंस्ट्रोक हो जाए तो इसे की करोगे, अबुलेंस तो फोन करोगे, डाटर नो फोन करोगे, ऑस्पिटर लेके जाओगे, उन्दे किना टैम लगूगा, जल्दी होगा, अराम न लगूगा, डाक्टर आओगा, नही आटराग बेना होंदे है, बहलाब आप थले जमीन ते बैजाईए, तो ऐस तरीके बैजाईए, तो ऐस तरीके, किसे चीदा सहरा लेके, दिवार दा सहरा लेके, जमीन ते, पुरसी ते नहीं उडिबना डिक सकता है, हाट से पोजिशन बिठाके, यह अदर अदर अधे सकता है, अदरक अगर नहीं पही, तो ऐह काम लेस्टन भी कर सकता है, लेस्टन पया एही काम हलडी भी कर सकती है, नहीं तक जिन यह तहकर नहीं ते ले ग़ explorer हथा होंधी थे लेस्टन ते लेकर जाओ, यह अधरउली नहीं श्रू गर दो कोंए जा खोड़ बंदाब भी हो नबे प्रसेंट तो जाए चांस है ओव बंदेदा होश वापी सा सकते हैं तेक सब्सक्राइब पैंदी स्थिती रखी आज काल बहुत सारे लोग का नहीं पदा किस तरीके जना पैंदा पैंदा जिने भी किर्नी फेल पेशेंट नहीं आपा एना पैर उच्छे कार देने या स वाट वाट इमर्शन चारली टिग्री टेंपरिचर दे पानी गरम करके पेशन नूँए तरीके भढ़ने या पानी यह थे तक ब्रद्याँ सी अगले तक ज़दो एथे पेशेंट बैठ दे वीच ते ओंदे उंदो पसीण निकल निकल दादा ते पेशन दी ओही किडनी व प्रवाइब लिवर फेल ओवे वहाँ में कैंसर होए मावे थैली सीमिया होए सही ग्यान कठा करो मैं अलोपेथी नूवदिया दसना अलोपेथी मॉडरन साइंस वदिया साइंस है लेकिन जडी मेडिकल माफी आना उस तो बचो उस तो बचो जेड़ा सही सलाजे रहे रहे द दुनिया जहान इच कि वापस किड़नी रीग्रो हो सकती है किड़नी अपने आपने आपनों कैपेबले रीजनेरेट करन दे ए रिसर्च दुनिया तक तो आड़े चैनल दे मादब तो पोशना चाहिए कि साड़ी बॉडी दे ताकत है सारी बारे नो ठीक करन दी आपनो उस प्रसिस करके अपनों बेनिफिट हो सकता है अपने लोकां दी रिष्टे आना दी परिवार्द लोकां दी मदद कर सकते हैं तो चंडीगड में जो अभियान शुरू हुआ था अब गुडगाओं अमरिसर दिल्ली जलंधर जैपुर पतियाला संगरूर कई शहरों में हिम्स की ब्रांसी शुरू हो चुकी है अब हमें सिर्फ आपकी मदद चाहिए भाई राजीव दिख्षित की याद में ये हिम शुरू हुआ था भाई राजीव दिख्षित चाहते थे पूरे विश्व में आईरुवेद का डंका बचे आईरुवेद की वजह से भारत विश्व को बने हमें आपकी मदद चाहिए हर किड्नी पेशन्ट लीवर फेल के पेशन्ट और कैंसर के पेशन्ट तक इस वीडियो को पचाईए और भारत को भी शुरू बनाने में हमारी मदद पीचिए धन्यवाद जैहिंत